लेकिन सामने actor and businessman S R के हैं और जब ये बंदा एज बिजनेसमैन मार्केट में उतरता है तब हज़ार करोड़ कभी इसके खाते में आ जाते हैं, किसी को कानों कान खबर नहीं होती है। दूसरा, जब इनके पास जवान और पठान जैसी दो सॉलिड फीडबैक से भरी लबालब भरी मूवी है, ब्रांडिंग है, तो भला किसी के दिमाग में कहीं से कहीं तक ये आ रहा है कि डंकी क्या हज़ार करोड़ नहीं कर पाएगी? बिल्कुल नहीं आ रहा है, ये सोचने वाली तो बात ही नहीं है। डंकी डेफिनेटली ब्लॉकबस्टर हिट जाएगी, डेफिनेटली हज़ार करोड़ टच करेगी करेगी, चाहे आप सामने कितने भी कॉम्पिटिटर ले आओ, बाय गॉड। क्योंकि शाहरुख खान ने इस टाइम वो नाम कमा रखा है, वो हाइप कमा रखी है जो कोई भी इतनी आसानी से बीट डाउन नहीं कर सकता। दूसरी तरफ एक क्रोनोलॉजी ऑर्डर अगर समझे शाहरुख खान की मूवीज़ का, है ना, तो देखो सबसे पहले क्या आई थी पठान, उसके बाद जवान आई थी, उसके बाद क्या आई आनी है डंकी। तो एक क्रोनोलॉजी ऑर्डर अगर देखें तो कोई भी बंदा अपनी चीज़ पहले हंड्रेड परसेंट थोड़े ना दिखाएगा। अगर पहले हंड्रेड परसेंट दिखा देता है और उसे मालूम है कि मेरी ये तीनों चीज़ें कैसी हैं, अगर उसको पहले हंड्रेड परसेंट दिखाएगा, उसके बाद एटी परसेंट दिखाएगा, उसके बाद सिक्सटी परसेंट दिखाएगा, तो क्या हंड्रेड परसेंट के सामने एटी और सिक्सटी परसेंट की चीज़ें टिक पाएंगी? बिल्कुल नहीं टिक पाएंगी। अगर यही चीज़ें पहले सिक्सटी दिखाएंगे, then eighty, then hundred, तो जो पहले सिक्सटी परसेंट की चीज़ आएगी वो भी अच्छी लगेगी जो पठान थी। उसके बाद जो एटी परसेंट की चीज़ें दिखाएंगे वो अच्छी लगेगी, क्योंकि पहले सिक्सटी देखने को मिला, अब थोड़ा सा होप ज़्यादा थी तो और ज़्यादा देखने को मिला। जो जवान है, अब जो हंड्रेड परसेंट आने वाली वो डंकी आने वाली है। वो तो कहीं से कहीं तक दिमाग में ये आ ही नहीं रहा है कि यार इन दोनों से छोटी होने वाली है मूवी। भाई साहब जवान और पठान झांकी थी, डंकी अभी बाकी है। ये टैग ज़बरदस्त चल रहा है और ये प्रूफ भी होने वाला है, ज़बरदस्त तरीके से प्रूफ होने वाला है। लेकिन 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 मैं वही कह रहा हूँ ना, सामने कौन है? Prabhas the dinosaur. ये बंदा सालार के साथ जो कमबैक करने वाला है ना इस बार, ऐसा नहीं है कि अगर डंकी मूवी सामने आ रही तो सालार पिट जाएगी, बिल्कुल नहीं पिटेगी बाय गॉड। क्योंकि देखो अगर मैं कहूँ तो साउथ में पूरा सेफ गेम इसके हाथ में रहने वाला है, किसके? सालार के हाथ में। और साउथ में शाहरुख खान की फिल्म डंकी नहीं चलने वाली है, उतनी नहीं चलेगी, थोड़ा सा कलेक्शन देखने को मिलेगा। हाँ, जवान ने बहुत अच्छा कलेक्शन किया है, मैं वही कह रहा हूँ, फिर कह रहा हूँ, हिंदी मूवीज़ को साउथ में इतना अच्छा फुटेज नहीं मिलता है, लेकिन सालार हिंदी बेल्ट में पकड़ बना जाएगा, उतनी नहीं बना पाएगा जितनी कलेक्शन ये कर, करते आए थे एज यूजुअल प्रभास, उतनी नहीं हो पाएगी। मे बी मे बी डेढ़ दो सौ करोड़ मिनिमम ये कमा के ले चले जाएगी सालार डंकी के सामने। लेकिन डंकी नॉर्थ बेल्ट में, हिंदी बेल्ट में ज़बरदस्त बीट करके जाएगी सालार को। दूसरी तरफ ओवरसीज़ की बहुत ही ज़बरदस्त लड़ाई देखने को मिल रही है। अभी करके एक पोस्टर के साथ मेकर्स ने रिलीज करा था कि नॉर्थ अमेरिका में nineteen hundred seventy nine, nineteen seventy nine locations पर कब्जा करने वाली है सालार। मतलब इतने ज़्यादा लोकेशंस पर शो चलाए जाएंगे, तो ये डायरेक्ट वॉर चल रही है। सीधा बोल रहे हैं कि यार डंकी को तो ये बीट डाउन कर देगी, क्योंकि डंकी को इतने शोज मिलने वाले नहीं हैं। लेकिन बाबा मैं आपको बताऊं तो पठान और जवान ने ओवरसीज़ से बहुत ही अच्छा कलेक्शन किया है, और ओवरसीज़ में इस बार जो फैन फॉलोइंग शाहरुख खान की देखने को मिली है ना, बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिली है। शाहरुख खान ऐसे ही ग्लोबल स्टार नहीं बोले जा रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त कलेक्शन लेके आने वाले हैं डंकी से। हाँ, इतने ज़्यादा सोच साइज नहीं मिलेंगे, लेकिन अगर मान ले जाए, अगर मैं एक एग्जांपल दूं आपको, पठान को अराउंड साढ़े सात सौ के आसपास सोच मिले थे, लेकिन पठान ने 120 करोड़ से ऊपर की कलेक्शन करी है। I think overseas से, सिर्फ नॉर्थ अमेरिका की बात कर रहा हूँ, और गल्फ कंट्रीज में तो शाहरुख खान की फ़ैन फॉलोइंग और ज़बरदस्त है। तो ओवरसीज़ में एक बार पल्ला भारी किसका लग रहा है? शाहरुख खान का भारी लग रहा है प्रभास के सामने। हाँ दोस्तों, नो डाउट दोनों मूवी ज़बरदस्त कलेक्शन करके ले जाएंगी। दूसरा, राजकुमार हिरानी की भी जो इमेज है इंटरनेशनली मार्केट में ज़बरदस्त है भैया, उनकी भी इमेज ज़बरदस्त है। तो यस, डायरेक्टर राजकुमार हिरानी के नाम का ही बूस्टर मिलेगा, शाहरुख खान का ही बूस्टर मिलेगा। लेकिन दूसरी तरफ प्रशांत नील है ना, ये बंदा, इसने कम समय में भी बहुत अच्छा नाम कमाया है, तो इन्हें अंडर एस्टिमेट बिल्कुल नहीं करना होगा। मैं फिर कह रहा हूँ, बराबर का कंपटीशन होने वाला है। ऐसा नहीं है कि हमें पहली बार ये क्लैशेस देखने को मिल रहे हैं, बहुत क्लैशेस हमें देखने को मिले। सबसे बड़ा क्लैशेस अगर मैं बताऊं, गदर और लगान मूवी का क्लैश हुआ था 2001 में। क्या दोनों मूवी एक दूसरे से कम है? बिल्कुल कम नहीं है। दोनों मूवी ने अपना अपना बिजनेस करा। लगान एक अब अलग नाम से जानी जाती है, अपनी पहचान उसकी अलग है अपने कंटेंट की, तो गदर वहीं दूसरी तरफ अपने कंटेंट के बाप है, वो अपने नाम से जानी जाती है, है ना। तो जब दोनों ए, एक साथ क्लैश करके भी ये दोनों ब्लॉकबस्टर हिट होगी, तो यहाँ पर तो कोई ऐसा खेल है ही नहीं ना। गदर 2 और ओ एम जी 2 का क्लैश हुआ, ए रेटिंग के साथ अक्षय कुमार की मूवी ओ एम जी 2 ने भी ज़बरदस्त बिजनेस किया, दूसरी तरफ गदर 2 ने भी बिजनेस किया। तो अभी ये क्लैश फिर देखने को मिल रहा है, तो ऐसा नहीं है कि इस क्लैश में कोई भी मार खा जाएगा। हाँ, दोनों मूवी खतरनाक है, कंटेंट खतरनाक लेके चल रही है, इसलिए ज़बरदस्त कलेक्शन देखने को मिलेगा। और जो ये वीकेंड मिलने वाला है, जो ये हॉलीडेज़ मिलने वाले हैं 9-10 दिन का, क्रिसमस का हॉलीडेज़ दो देखने को मिलने वाला है, उसके बाद जो न्यू ईयर आ जाएगा, तो यहाँ पर दोनों मूवी के लिए चांदी ही चांदी है मैं कहूँगा। थिएटर हाउस लबालब भरे रहेंगे, खचाखच भरे रहेंगे। दूसरा, ट्रेलर के बारे में बात चल रही है, जिसमें से सुनने में यह आ रहा है कि salaar की तरफ से दो ट्रेलर आने वाले हैं। टीजर तो उन्होंने आउट कर ही दिया, बट डंकी की तरफ से सर अभी पोस्टर ही रिलीज़ कराया गया है, एक अनाउंसमेंट हुआ था वो कराया गया था, बट उसे हम टीजर नहीं कहेंगे। तो अभी डंकी का टीजर आना बाकी है, ट्रेलर आना बाकी है, और लेकिन salaar के दो ट्रेलर आने बाकी, ऐसा सुनने में आ रहा है। Who knows अगर आएंगे। और फर्स्ट ट्रेलर salaar का आने वाला है या टीजर कह लो, कुछ भी आने वाला है ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर के आसपास। अगर ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर के आसपास salaar के मेकर्स ने रिलीज कर दिया तो दूसरी तरफ डंकी के मेकर्स भी पीछे नहीं हटेंगे, इनके पास भी सॉलिड तैयार होके बैठा होगा, जो भी इनका टीजर तैयार करके बैठे हैं ये। और अगर ये पहले दिन रिलीज कर देते हैं तो सेकंड डे में ये या फिर उसके दो दिन बाद ही ये ज़बरदस्त तरीके से अपने डंकी मूवी का टीजर डाल देंगे। तो वही मैं कह रहा हूँ, क्लैश सिर्फ 22 दिसंबर को देखने को नहीं मिलेगा, क्लैश अभी आने वाले ये 2-3 महीने जितने भी है ना, इसमें ज़बरदस्त हर दिन क्लैश देखने को मिलेगा, हर एक बेस्ट मोमेंट पर हमें क्लैश देखने को मिलने वाला है। दूसरा, आप लोगों को क्या लगता है कि कौन सी मूवी यहाँ ज़्यादा बिजनेस करके जाने वाली है और कौन सी मूवी को जनता से ज़्यादा प्यार मिलने वाला है? मैं अपना बताऊँ, मैं न्यूट्रल हूँ, मुझे दोनों ही मूवी का बहुत बेसब्री सा वेट है। मैं पहले डंकी देखूंगा, उसके बाद salaar देखूंगा, और दोनों एक ही दिन देखूंगा, फर्स्ट डे एक ही दिन देखूंगा बाय गॉड। और आप लोगों का कहना है कौन सी मूवी को आप पहले देखेंगे, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। और कौन सी मूवी कितना ज़्यादा कलेक्शन कर सकती है, कौन 1200 करोड़ कमाएगा, कौन 1500 करोड़ कमाएगा, कौन 1000 करोड़ कमाएगा, जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।